दोस्तों ये है एक MP3 मोडियूल इसके अंदर एक डिस्प्ले मिलता है क्या इस डिस्प्ले को यूज़ करके हम लोग Arduino से कुछ बना सकते हैं चलिए देखते हैं इस वीडियो में तो भाई मैंने ऐसा एक खराब कीट से इस वाले डिस्प्ले को निकल लिया तो इसमें है 12 पीन टोटाल तो ये पूराना वर्शन की है जो नया नया वर्शन की है उसमें 6 पीन मिलता है तो ये काफी कॉंप्लेक्स है मैंने इन दोनों का ही जो डियाग्रम है वो मैंने यहापर ड्रॉ कर लिया जास्ट इन में वोल्टेज दे दे के देखा कहां पर वोल्टेज देने से कौन सी एलेडी ओन हो रही है फिर जाके यह ड्राग्रम मैंने बनाया अब इस पूराना वर्शन की डिस्प्ले का अंदर जो मिला यहापर 12 पीन है अगर यह डिस्प्ले ऐसे रहता है तो यहापर तीन-तीन सेगमेंट है बाकी यहापर 188 है यह पूराना वर्शन के लिए कानेक्शन काफी सिम्पल मिल गया यह होता है seven segment की डिस्प्ले यहापर एक एनोड रहती है और साथ के दो रहती है यह कमन दिस्प्ले है इसलिए और कमन के दोड का भी डिस्प्ले रह तो जो plus है, वो plus अलग-अलग है मतलब कि एक नंबर के लिए एक plus है, दूसरा digit के लिए दूसरा plus है, ऐसे 4 plus है इसके अंदर और बाकी 7 minus है, तो यहां पर ए होता है यह वाला segment, यह है तो B, C, D, E, F, और G, इस तरह की segments होती है, तो अगर इसको जलाना है, तो हमें 2 plus में voltage देन तो यह जा लगी, C में नेगेटिव देंगे तो यह जा लगी, इस तरह से यह एक एक डिस्पले जलती है, तो इसमें मैंने A, B, C, D, E, F, G, सारे कनेक्शन निकाल लिए, जो रेड में लिखावा है, यह सब माइनस का है, और जो ब्लू में है, यह सब प्लास का है, और दोस्त इसमें नेगेटिव देंगे तो एक LED जलेगा, लेकिन पोजिटिव नेगेटिब पर देंगे, तो दूसरा LED जलेगा, तो इस तरह से यह segments काम करता है, तो यह पर जो रेड में लिखावा है, और जो ब्लू में लिखावा है, यह सब माइनस है, मतलब इस वाले segment का आ egentतप ज डिस्पले में मिलता है इसमें भी एक डिजिट को जलाने के लिए एक प्लास है और बाकी 7 माइनस है और जो यहाँ पर डिसिमल पॉइंट है इसके लिए और एक माइनस मतलब कि इसके लिए 8 माइनस वाच चार प्लास होगा 112 पिन हो गया तो यह डीपी है decimal point का negative लेकिन यहाँ पर only एक ही decimal point हमें मिलता है तो भाई यह हो गया display तयार यहाँ पर जो पीछे connection से यह जो सबसे simple होता है connection वैसा ही किया जैसे यह सिधा सिधा लगा दिया यहाँ पर का connection connection सिधा इसमें जाएगा यह सिधा इसमें जाएगा बाद में हम लोग code में इसका pinout लिख देंगे तो काम हो जाएगा तो यहाँ पर चार रेजिस्टर लगा है चार positive के लिए और बाकी सब negative को just connect कर दिया यहाँ पर एक pin मैंने नहीं लिया यह बला तो यह है decimal point की pin यह point का तो इसको आप D13 में connect कर सकते हो code में वैसे लिखोंगा मेरा Arduino में एक side में D12 तो काती है इसलिए मैंने 13 वाला को छोड़ दिया तो यह अब ऐसे लग जाएगा बाकी आप code करने की बारी है तो पहले गूगल में आ जाएंगे यह पर search करेंगे 77 library for Arduino यह second वाला है इसमें क्लिक करेंगे और इसमें जाके जो latest version है यह वाला इसको डाउनलेड कर लेंगे एक zip file डाउनलोड हो जाएगी यह zip file Arduino की जो एप है इसके अंदर manage library में जाके include jeep library इसमें जाके आप लोग download folder में से इसको include कर लेना तो मेरा वाला है यह वाला तो इसको just click करके ok कर देंगे तो यह library include हो जाएगी आप sketch में जाके examples में जाएगे तो यह पर कुछ examples ज्यादा मिल जाएगा और यह होगा उस library का examples तो यह जो example है यह counter का code है यह display में number बढ़ाने के लिए code है यह पर जो num digits है मतलब की 4 digit का display है यह इसलिए num digit 4 यह ऐसा ही रखेंगे change नहीं करेंगे digit pins जो है यह positive जो pins यह sub digit के लिए एक वह यह आपर देना होगा क्यूंकि यह common node display है यह common node होगा और यह सही लिखा हुआ है और जो यह बला है यह sub minus का connection है यह sub a,b,c,d,ef,g और यह बला है decimal point का तो यह sub minus और plus की जो connection है ज़्यादा जन करेंगे आपको चाहिए तो यहापर इस library के regarding सारे informations मिल जाएगा और यह informations पड़के आप आपका खुद का code भी बना सकेंगे अब यह positive और negative जो pins है यह सब change कर लेंगे मैंने जो circuit बना इसके according उसके बाद port सिलेक करके इसको upload कर दूँगा Arduino Nano में तो आपके पास जो भी Arduino है इसके साथ काम करेगा without any problem कि दोस्तों code हो गया upload इसमें एक counter का code लगा दिया नंबर जो है धिरे धिरे बढ़ते जाएगा तो जास्ट इसको मैं यहापर connect कर दूँगा और देखिए नंबर बढ़ना सुरू हो गया है ओके तो देखिए यह कितना अच्छा दिख रहा है यह नंबर बढ़ना सुरू हो गया तो यह project हमारा 100% successful रहा है तो इस display को मैंने drive करके दिखाया मुझे अभी भी यकिन नहीं वह रहा है कि यह इतना simple सक्सेस हो जाएगा दोस्तों इस display को लेके only counter नहीं इसके अलाबा आप कई सारे चीजे बना सकते है जैसे कोई वोल्ट मेटर होगा कोई भी project का जो number है उसको display करा सकते है इस display में तो आपको यह वीडियो कैसा लागा कॉंट से बात है अगर पसंद आया वीडियो तो लाइक कीजिए हमारे चैनल का दूसरा वीडियो भी देखिए उसमें आपको क अफी नयने चीजे innovative ideas बगरा मिलेगा दोसों thank you for watching मिलेंगे next वीडियो में with a fresh and new idea